हाय गाइस
Hi guys welcome the Pakistani family reaction.
तो कैसे आप सब? मेरा नाम जाद है।
मेरा नाम नदीम।
यार भाई साहब, इंडिया ने ड्रिलिंग की तैयारी शुरू कर दिया अंडमान आइलैंड में और भाई अब धड़ा धड़ भारत निकालने वाला है तेल। तो वॉच करते आखिर ये क्या प्रोसेस है और क्या मतलब खबर निकल कर आ रही है।
हाँ बिल्कुल।
कौन करते हैं स्टार्ट।
तो दुनिया भर के देशों के साथ साथ अब भारत की डिप्लोमेसी भी पूरी तरह से बदलना शुरू कर चुकी है और इसी बीच किसी सेक्टर में भारत बुलंदियां हासिल कर रहा है तो किसी सेक्टर में भारत को भी अमेरिकी प्रतिबंधों के कारण पीछे हटना पड़ रहा है।
हाँ ये बात तो है यार, कोई शक नहीं।
दरअसल हाल ही में खबर निकल कर आ रही है कि उत्तरी
भारत तो अब इतना नहीं हटता।
हाँ।
अमेरिका का मैक्सिको देश, जिसने पिछले कई सालों से कच्चे तेल को दुनिया भर में बेचकर खूब पैसा लूटा, अब वही देश तेल को खरीदने पर मजबूर हो चुका है।
अच्छा। अच्छा।
और कमाल की बात यह है कि यह देश भारत जैसे देशों से कच्चा तेल खरीदने वाला है, यानी कि भारत जो खुद कच्चे तेल के लिए दूसरे देशों के सामने हाथ फैलाता है, अब उसी भारत के सामने कच्चे तेल के लिए दुनिया भर के कई देश हाथ फैलाने जा रहे हैं।
ये देखो ना,
क्योंकि उत्तरी अमेरिका का यह मैक्सिको देश
ये क्या मिल गया वो इंडिया को सबसे बड़ा चीज हो यार।
ये देखो ना।
जहां कच्चे तेल को खरीदने पर मजबूर हो चुका है, वहीं दूसरी तरफ भारत ने इस बार कच्चे तेल के प्रोडक्शन में इतिहास रचना शुरू कर दिया है।
कुछ मिला ही बड़ा
ओ
और हाल ही में
इंडिया को।
कसम से मैं
ऑयल इंडिया की तरफ से
हाँ।
भी यही अभी सोच रहा था।
ऑफिशियली इसका अनाउंसमेंट किया गया कि अब उन्हें नॉर्वे की एक बहुत बड़ी ऑयल ड्रिलिंग कंपनी का साथ मिल चुका है, जिनके साथ मिलकर
अच्छा।
नॉर्वे की
ऑयल इंडिया अंडमान निकोबार में सबसे गहरे तेल के कुएं से कच्चा तेल निकालने जा रही है।
ओ नॉर्वे की सबसे बड़ी कंपनी ये ड्रिलिंग करेगी।
और कच्चा तेल इतनी भारी मात्रा में यहां से निकलने वाला है कि यह ऑयल फील्ड अकेले भारत की 70 साल तक तेल जरूरतों को पूरा करने में काफी है।
ओए होए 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 सत्तर साल तक इंडिया बाहर से कुछ भी नहीं ले सकता।
पूरी डेवलपमेंट क्या है इस वीडियो में समझते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले भारत को कच्चा तेल निकालने में बहुत बड़ी सफलता मिल रही है, उसके लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि यह आपके लिए एक सेकंड का काम है,
वाह यार, ये क्या हो रहा है? ओए नॉर्वे की सबसे बड़ी कंपनी के साथ मिल गए
हाँ।
लेकिन इससे हमारी काफी बड़ी मदद होती है।
इंडिया।
बहुत बड़ी कामयाबी यार।
सबसे पहले आप इस फोटो को ध्यान से देखिए। इस समय जो आप अपनी स्क्रीन पर फोटो
आज देखो दुनिया गिर रही है भारत के पास,
हाँ।
को देख पा रहे हैं, यह है सेमी सबमर्सिबल, जो कि डॉल्फिन ड्रिलिंग की सबसे बड़ी ब्लैक फोर्ड यूनिट है और यह दुनिया की सबसे एडवांस ब्लैक फोर्ड
हम पाकिस्तानियों से तो भागते हैं दुनिया वाले। हाँ सही बोल रहा हूँ। <laughs> कहते हैं भाई कहीं कटोरा सामने ना रख
हाँ।
यूनिट है, जो कि पूरे विश्व भर में देखने को
दे।
या वजह ये पानी में कुछ करेंगे ड्रिलिंग इंडिया के हिस्से में।
मिलती है। और इसका इस्तेमाल समुद्र की सबसे गहराई में मौजूद कच्चे तेल को निकालने के लिए किया जाता है।
देखा ही।
और हाल ही में खबर निकलकर आ रही है कि नॉर्वे देश की जो कच्चा तेल निकालने के मामले में दिग्गज कंपनी डॉल्फिन ड्रिलिंग है, उसकी इस ब्लैक फोर्ड यूनिट को ऑयल इंडिया ने एक्वायर कर लिया है,
हाँ। ओ
ओ
जिसका इस्तेमाल अंडमान में जो समुद्र के बीच में मौजूद तेल के
भाई समझ ले लिया।
हाँ अच्छा, मतलब अंडमान से अब भाई साहब
भंडार खोजे गए हैं, वहां से कच्चे तेल को निकालने के लिए होने जा रहा है।
हाँ।
और आपको बता दें कि
इंडिया तेल निकालने का।
बिल्कुल।
डॉल्फिन ड्रिलिंग कोई छोटी मोटी नहीं, बल्कि नॉर्वे की जानी मानी और विश्वसनीय कंपनी है,
हाँ, इसका मैंने नाम सुना हुआ है।
डॉल्फिन ना?
जिसके साथ ऑयल इंडिया ने अपने कॉन्ट्रैक्ट को फाइनलाइज कर लिया है।
कॉन्टैक्ट भी फाइनल हो गई भाई।
देखिए, दिसंबर 2023 में ही आयल एक्सप्लोर एंड सप्लाई करने वाली भारत की जानी मानी कंपनी ऑयल इंडिया ने कहा था कि साल 2025 में हम अंडमान के बीचों बीच जो कच्चे तेल के भंडार है उनके ड्रिलिंग शुरू कर देंगे। हालांकि यह एक काफी ज्यादा डीप वाटर प्रोजेक्ट है, क्योंकि यहां पर जो कच्चे तेल की ब्लॉक मौजूद है वह समुद्र की सबसे ज्यादा गहराई में है,
अच्छा।
ओ
इसलिए इंडियन ऑयल रिस्क को नहीं लेना चाहती थी और पिछले एक दो सालों से अभी तक फॉरेन टेक्नोलॉजी पार्टनर की तलाश में कई देशों में मौका ढूंढ रही थी।
यार खुद सोचो, समुंदर के नीचे तेल कैसे?
लेकिन भारत की ऑयल इंडिया द्वारा काफी लंबे समय पहले से जारी यह खोज पूरी हो चुकी है और नॉर्वे की डॉल्फिन ड्रिलिंग के साथ इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट को फाइनलाइज कर लिया है।
ये हाँ ना, हजारों फुट नीचे।
यार इंडिया की मैं क्या बात करूं, इंडिया को जिधर से टारगेट मिल रहा है।
और रिपोर्ट की माने तो अंडमान के इस ब्लॉक में इतना ज्यादा कच्चा
ना छोड़ता नहीं है इंडिया।
हाँ।
तेल का भंडार मौजूद है जो कि अकेले भारत की अगले 70 साल तक की तेल जरूरतों को पूरा कर सकता है।
ओ
ओ भाई,
यानी कि भारत अगर इस तेल का केवल खुद के लिए इस्तेमाल करता है तो आने वाले 70 सालों तक हमें दूसरे देशों से खरीदने की जरूरत
सत्तर साल तक। लाओ
ओए ओए
नहीं पड़ेगी।
अंदाजा भाई, कितना
ओए।
फिलहाल यहां पर क्रूड ऑयल की भारी भरकम मात्रा तो जरूर मौजूद है, जिसका इस्तेमाल न सिर्फ हम अपने लिए कर पाएंगे बल्कि हम चाहे तो इनको एक्सपोर्ट भी कर
रिजर्व इकट्ठा होगा यार, ये तो खजाने भरे जाएंगे। हाँ
हाँ हाँ
सकते हैं। लेकिन इसे निकालने के लिए जिस प्रोजेक्ट की शुरुआत की जा रही है, यह समुद्र की सबसे गहरी जगह में से तेल को निकालने वाला प्रोजेक्ट होने जा रहा है। इसलिए भारत की कंपनियां तो अकेले काम नहीं कर सकती, क्योंकि इनके पास इतनी ज्यादा गहराई से क्रूड ऑयल निकालने का एक्सपीरियंस नहीं है। इसे समझने के लिए आप लोग इस इमेज को ध्यान से देखिए। इसमें आप पांच अलग-अलग तरीके की ऑयल ड्रिलिंग प्रोजेक्ट में इस्तेमाल होने वाली मशीनों को
हाँ।
ये तो Wajahat बड़ी मशीनें हैं।
देख सकते हैं। और इसमें जो अलग-अलग मशीनों का कॉम्बिनेशन दिखाई दे रहा है, यह अलग-अलग कैपेसिटी के हिसाब से डिवाइड किए गए हैं।
हम्म,
जितनी ज्यादा गहराई से क्रूड ऑयल को निकालना होता है, उतनी ज्यादा एडवांस तकनीक वाली मशीनों के
हाँ जाहिर है,
जाहिर बात है।
कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल होता है। और इसमें जो आपको लेफ्ट साइड वाली सेमी सबमर्सिबल रिग दिखाई दे रही है, इसी को भारत की ऑयल इंडिया ने नॉर्वे की डॉल्फिन ड्रिलिंग से एक्वायर किया है, क्योंकि
वाह यार, ये देखो ले लिया।
दुनिया के सबसे बड़ी है ये
अंडमान द्वीप समूह के
जब पैसा
ड्रिलिंग।
जिस ब्लॉक से क्रूड ऑयल को
हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता।
बिल्कुल।
निकालना है वह लगभग दस हजार फीट से भी ज्यादा गहराई में मौजूद है।
वाह यार वाह, छा गया इंडिया।
और आपको बता दें कि इससे ज्यादा गहराई से क्रूड ऑयल निकालने की टेक्नोलॉजी किसी भी देश के पास नहीं है।
दस हजार फुट नीचे जाएंगे।
फिलहाल अंडमान द्वीप समूह में लगभग दस हजार फीट गहराई में ही क्रूड ऑयल के ब्लॉक मौजूद हैं, जहां से इसकी ड्रिलिंग की
यार कैसे तलाश कर लेते हो ये हो
इंडिया वाले।
जानी है।
हाँ ना।
इसलिए जो सबसे हाई कैपेसिटी वाली सेमी सबमर्सिबल है उसका यूज यहां पर होने जा रहा है।
मैं तो सोचों में पड़ गया। ये पाकिस्तान को सोच नहीं आती यार, पाकिस्तान भी कुछ करे ना कि हमें भी क्रूड ऑयल मिले।
हालांकि आपको यह भी बता दें कि यहां पर भारत की ऑयल इंडिया अकेले काम नहीं करेगी,
क्रूड ऑयल क्या लेना, भीख मिल रही है और क्या चाहिए।
हाँ ना।
बल्कि नॉर्वे की डॉल्फिन ड्रिलिंग भी एज ए पार्टनर में काम करेगी, क्योंकि इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज हो रही है वो नॉर्वे की है, इसलिए उनके कर्मचारियों का इसमें शामिल रहना काफी ज्यादा जरूरी है।
अच्छा।
और आगे चलकर यह भी हो सकता है इसमें अन्य भारतीय कंपनियां भी पार्टिसिपेट करें, क्योंकि यह एक लंबे समय तक चलने वाला प्रोजेक्ट
हाँ ज़ाहिर है।
हाँ यार,
है और इस
हाँ।
70 साल तक कोई टेंशन नहीं अब इंडिया को।
ब्लॉक से आने वाले कई सालों तक लगातार क्रूड ऑयल निकाला जाएगा।
हाँ बिल्कुल, बाहर से कुछ भी नहीं खरीदेगा।
क्योंकि देखा जाए तो आज भारत में इतने ज्यादा तेल की जरूरत है कि हम क्रूड ऑयल का लगभग पचासी परसेंट हिस्सा दूसरे देशों से ही खरीद रहे हैं, जिसमें हम ईरान,
अंदाजा लगाओ, पंद्रह परसेंट खुद निकाल।
हाँ।
यूएई, इराक, सऊदी अरब, अमेरिका और रूस जैसे देशों से हम लोग अभी क्रूड ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं। यानी कि अभी तक भारत कच्चे तेल की जरूरत के लिए दूसरे देशों पर इतना ज्यादा निर्भर है कि यदि इन देशों के द्वारा इसकी सप्लाई बंद कर दी जाती है तो भारत के लिए कई दिक्कतें आ सकती हैं।
हाँ ज़ाहिर है।
और ऐसा देखा गया है कि पिछले कुछ सालों से यह देश भारत की इसी मजबूरी का फायदा उठाकर भारत को महंगे दामों में कच्चा तेल बेचने की
ये बात सही है।
हाँ ये बात है।
कोशिश कर रहे हैं। और इन देशों का प्लान है कि एक साथ मिलकर कच्चे
लेकिन अब उनकी दादागिरी सब खत्म।
खत्म।
तेल के दाम को बढ़ा दिया जाए। हालांकि भारत को रूस का साथ मिल गया, जिसके कारण भारत को पिछले दो ढाई सालों से कच्चा तेल सस्ते दामों में मिल पाया, लेकिन इस पर भी अमेरिका ने कई प्रतिबंध लगाए हुए हैं, जिसके कारण भारत को अभी कई दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
हाँ ये तो मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है।
और इन्हीं सब के कारण भारत की रूस के साथ बढ़ते रिश्ते को अमेरिका नहीं देख पा रहा है और इनके द्वारा भारत की कंपनियों पर
अमेरिका पागल हुआ हुआ है भाई।
हाँ।
प्रतिबंध लगाने की धमकी दी जा रही है। यहां पर दुनिया की डिप्लोमेसी किस तरीके से बदल रही है, इसका अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि भारत क्रूड ऑयल प्रोडक्शन के मामले में आगे जा रहा है। लेकिन वहीं उत्तरी अमेरिका का एक देश है मेक्सिको, जहां से दुनिया भर के कई देशों के कच्चे तेल की जरूरत का एक बड़ा हिस्सा यहीं से पूरा होता है।
अच्छा।
वैसे यह मिडिल ईस्ट का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन बीते चार पांच दशकों में इसने कच्चे तेल को जमकर एक्सपोर्ट किया।
अच्छा।
ऐसा करके इस देश ने जमकर पैसे भी कमाए और अब आलम यह हो गया है इनके पास अपनी घरेलू आपूर्ति के लिए भी पर्याप्त कच्चा तेल नहीं बचा है।
है ला अंदाजा खत्म ही हो गया।
और यह देश खुद कच्चा तेल को दूसरे देशों से इंपोर्ट करने पर मजबूर हो चुका है।
ला अंदाजा भाई।
और यह भी हो सकता है कि आने वाले समय में यह भारत जैसे देशों से मदद मांगे।
हाँ।
बाकी आप लोग।
इधर भाई साहब ये वीडियो खत्म है। इंडिया ने ये क्या कर दिया यार, ये देखो ना भाई साहब, वही ना डॉल्फिन ड्रिलिंग वो मशीन सबसे बड़ी जो उसको एक्वायर कर ली।
यार बहुत बड़ी कामयाबी इंडिया को मिल गई है कच्चे तेल के। हाँ।
उसके भाई साहब सब कुछ अब अंडमान आइलैंड से भारत अकेला भाई तेल निकालेगा और सत्तर सालों तक भारत वो तेल निकाल सकता है। बड़े पहले बड़ी खबरें आई थी कि इंडिया का वो आया, इंडिया ने अंडमान आइलैंड में बड़े भाई साहब उन्होंने निकाले हैं तेल, लेकिन भाई साहब अब उस पर वर्किंग के लिए भारत ने भाई साहब कुछ एक्वायर कर लिया।
हाँ खबरें काफ़ी अरसे से आ रही थी। नॉर्वे की सबसे बड़ी ड्रिलिंग जो कंपनी है ना उससे मुआहदा कर लिया बा।
हाँ भाई अब भारत दस हजार भाई साहब फुट नीचे जाकर आराम सुकून से भाई तेल निकालेगा।
ये तो सत्तर साल है ना Wajahat, सत्तर साल इंडिया मौजी भी करेगा ना, बस ये टक्के का तेल नहीं खरीदना पड़ेगा।
ये बात, और इंडिया एक्सपोर्ट भी अब कर सकता है।
और बिल्कुल और अरब
कितनी बड़ी कामयाबी है। देखो अब डॉल्फिन ड्रिलिंग के साथ क्या डील हुई है, अब ये हमें नहीं पता कि उनको पैसे देंगे या उनको तेल देंगे, क्या पता क्या करते हैं।
हाँ।
लेकिन वही बात है कि भाई
Wajahat मुझे एक बात समझ में आई है, इंडिया का अरबों डॉलर बचने वाला ही जो बाहर जाता ही ना इंपोर्ट तेल करने में, वो हाँ सऊदी अरब क्या करेगा, यूएई क्या करेगा, कतर क्या करेगा।
कसम सही है यार। मैं सोचू रशिया क्या करेगा भाई, अमेरिका क्या करेगा। अब भाई कसम से ये आज तो भाई साहब ये इनकी नींदें हराम हो गई होंगी कि भाई इंडिया जो इतना बड़ा तेल हमसे लेता था भाई साहब, अब वो नहीं ले रहा, अब वो भाई साहब अपने समुद्र में से अंडमान आइलैंड में से तेल निकाल रहा है।
हाँ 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 बिल्कुल। और जगह पर क्या क्या पता है इंडिया में कितना तेल है Wajahat, ये कामयाबी तो मिल गई है ना,
यार देखो अभी भी इंडिया, देखो अभी भी इंडिया अपनी जरूरत का पंद्रह परसेंट निकाल रहा है तेल।
निकाल रहा है तकरीबन पचासी परसेंट दूसरे देशों से खरीदता है।
मैं आपको बताता हूँ, एक लाख चा, एक, एक अरब चा, चालीस करोड़ आबादी है ना, यानी मतलब कि पाकिस्तान जितनी जो आबादी है ना उसका तेल भारत खुद ही निकाल रही है।
हाँ हाँ बिल्कुल निकाल रहा है वाकई,
पच्चीस से तीस करोड़ लोगों की जरूरत सिर्फ भारत भाई साहब अपने देश से पूरी कर।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है Wajahat, कोई शक नहीं।
और हम लोग इधर भिखारी के बच्चे, मैं कटोरा पकड़ के पूरी दुनिया में ऊपर वाले के नाम पे भीख दे दे बाबा, यही भाई हमारा पूरा सीन चला।
हमारे पास क्या है। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और इंडिया की देखो उड़ान भाई, भारत की तो जमीन तो जमीन, समुंदर भी भाई सब सोना उगल रही।
Wajahat इंडिया काम करता है, इंडिया जो चीज ठान ले उसको काम को मुकम्मल करता है।
सही कहा, ये बात आपकी हंड्रेड परसेंट करेक्ट है।
हाँ
तो यार आपकी क्या थॉट है, इधर ही वीडियो तुम करते तो बाय।
तो बाय।